नमस्कार बच्चों, मैं अमरनाथ झा आपके समक्ष क्लास सेवेंथ का वर्कशीट नंबर थर्टी नाइन लेकर उपस्थित हूँ। यह वर्कशीट दिनांक 25 फरवरी 2021 के लिए है। Topic of this worksheet is integers, division of integers. What is integers? Let's recall. One two three four called counting number, that means natural number. जब उसमें हम जीरो ऐड कर देते हैं, जीरो के साथ शुरू हो जाता है, इसमें एक और मेंबर जीरो ऐड हो जाता है तो वो हो जाता है होल नंबर। और एक दो तीन चार और जीरो के साथ उसका नेगेटिव भी जुड़ जाता है तो वो कहलाता है इंटीजर्स, जिसको जेड से डिनोट करते हैं। इसमें हम operation of integers on integers division हम पढ़ेंगे। इससे पहले हमने एडिशन सीखा था, मल्टीप्लिकेशन सीखा था, division of inverse operation of multiplication. Division is the inverse operation of multiplication. Division और कोई चीज नहीं है, मल्टीप्लिकेशन का ही इनवर्स है। जैसे उसमें हम बार बार मल्टीप्लाई करते, ऐड करते थे, इसमें बार बार सब्सट्रैक्ट भी करते हैं, ये भी एक है। अब आइए इसमें देखिए कैसे होता है ये इनवर्स। अब जैसे टू को माइनस सिक्स से मल्टीप्लाई किए तो माइनस ट्वेल्व आया। अब इनवर्स कहता है माइनस ट्वेल्व को माइनस सिक्स से करेंगे तो ये वाली संख्या होती है। माइनस सिक्स को माइनस ट्वेल्व को माइनस सिक्स से किए तो टू आए, या फिर माइनस ट्वेल्व को टू से किए तो माइनस सिक्स आए। इसी प्रकार माइनस एट को माइनस नाइन से करेंगे तो सेवेंटी टू आएगा। तो सेवेंटी टू को इससे करेंगे तो माइनस एट आएगा, या फिर माइनस सेवन सेवेंटी टू को माइनस एट से करेंगे तो माइनस नाइन आएगा। फोर थ्री जा ट्वेल्व, तो twelve divided by three is equal to four, या twelve divided by four is equal to three. अब इसमें कुछ नियम है। इसमें नियम ये है, जैसे उसमें क्लोजर प्रॉपर्टी ये सब प्रॉपर्टी है, तो इसमें क्लोजर और ये सब के बारे में डिस्कस करेंगे। क्लोजर तो नहीं होता और कम्यूटेटिव भी नहीं होता। देखिए क्या इसमें कह रहा है, generally in general for any positive integer a और बी, ए को बी से करे, ए को माइनस बी से करे, या माइनस ए को बी से करे, माइनस किसी भी तरफ हो, या ए में लगा हो या बी में लगा हो, किसी एक तरफ लगा हो तो बराबर आता है। यानी माइनस जैसे पंद्रह ले लिए, पंद्रह डिवाइडेड बाय तीन, fifteen divided by three is equal to five आना चाहिए। तो माइनस यहाँ पे रहा है तो भी माइनस आएगा, यदि माइनस अब यहाँ पे है तो भी माइनस फाइव ही आएगा। किसी भी एक तरफ हो, या तो यहाँ हो या यहाँ हो, किसी एक तरफ हो तो माइन आंसर में माइनस आएगा, ये कह रहा है। दूसरा कह रहा है दोनों तरफ या तो माइनस हो या दोनों साइड प्लस हो तो बराबर आएगा, यानी किसी दोनों तरफ, यानी minus fifteen divided by minus three रहे तो इसका भी वैल्यू फाइव ही आएगा, या minus fifteen sorry fifteen divided by fifteen divided by three रहे तो भी फाइव आएगा। दोनों तरफ या तो माइनस लगा हो, यहाँ भी यहाँ भी लगा तो भी प्लस में आएगा, या दोनों तरफ नहीं है तो भी बराबर वही आएगा। अब तीसरा कह रहा है इंटीजर्स यदि एक से डिवाइड करते हैं तो वही संख्या आती है। One A divided by one is equal to A, where A is a को यदि जीरो से डिवाइड करते हैं तो वो नॉट डिफाइंड होता है। जीरो को ए से कर सकते हैं तो ये जीरो आएगा, जीरो को किसी भी संख्या से डिवाइड करेंगे तो जीरो ही आएगा। जैसे माइनस एट को वन से किए तो माइनस एट, माइनस इलेवन को वन से तो इलेवन। अब क्या क्या नहीं आ सकता, कम्यूटेटिव लॉ, कम्यूटेटिव लॉ कहता है जैसे फिफ्टीन डिवाइडेड बाय थ्री है तो यहाँ पे फाइव आएगा, लेकिन यदि हम बदल देते हैं, ये क्रम बदल देते हैं तो fifteen three divided by fifteen बराबर नहीं होगा, ये वन बाय फाइव हो जाएगा, तो ये बराबर नहीं है। तो यही कहता है जो कि कम्यूटेटिव लॉ इसमें एग्जिस्ट नहीं करता है। और इसी प्रकार माइनस वन से डिवाइड करेंगे तो वही संख्या प्राप्त नहीं होती है। जैसे फिफ्टीन को माइनस वन से किए तो अभी हमने सीखा किसी भी एक तरफ माइनस वन माइनस लगा हो तो माइनस फिफ्टीन आएगा, और माइनस फिफ्टीन को यदि हम माइनस वन से करते हैं तो यहाँ दोनों तरफ आ गया, तो अभी हमने दूसरा प्रॉपर्टी सीखा है तो यहाँ पे प्लस फिफ्टीन आ गया, तो यहाँ दोनों एक जैसे नहीं है, माइनस वन से डिवाइड करने पे वही संख्या प्राप्त नहीं होती है। तीसरा कहता है एसोसिएटिविटी लॉ। एसोसिएटिविटी लॉ क्या कहलाता है? एसोसिएट जैसे हमने उसमें सीखा था मल्टीप्लिकेशन में ए जैसे तीन गुने चार गुने पाँच, तो किसी एक को पहले कर लेते हैं, या तो इससे करते थे या तीन चार और पाँच किसी इसको पहले करते थे, तो दोनों बराबर आता है। अब इसमें कहता है डिवीजन में जब जैसे हमने ले लिया फिफ्टी डिवाइडेड बाय टू और फाइव, तो इससे पहले किए तो ये आ गया twenty five, twenty five divided by five, तो ये तो फाइव आ गया। अब क्रम बदल देते हैं, यानी fifty divided by two divided by five करते हैं, ठीक है। तो पहले इसको बदल दिए तो ये आ गया fifty divided by two by five, और इसको करेंगे तो फिफ्टी और ये बदल जाता है और उल्टा हो जाता है क्योंकि हमने सीखा है जो कि उल्ट अपोजिट ही होता है तो बाई टू कर दिए तो ये करने पे ट्वेंटी फाइव तो यानी सिक्स ट्वेंटी फाइव हो जाता है। तो ये और ये बराबर नहीं है तो इसीलिए इसमें एसोसिएटिव लॉ लागू नहीं होता। अब हम प्रैक्टिस करते हैं पहले नियम के आधार पर। तो देखिए क्या कहता है पहला नियम, माइनस थर्टी को टेन से किए तो किसी एक तरफ माइनस लगा हुआ है तो आंसर में माइनस आएगा। तो थर्टी को डिवाइड करेंगे टेन से तो क्या आएगा थ्री, लेकिन माइनस थ्री। यहाँ भी किसी एक तरफ है तो माइनस फाइव, माइनस टेन आएगा। इसमें किसी एक तरफ है तो सेवेंटी फाइव आएगा, लेकिन माइनस सेवेंटी फाइव को डिवाइडेड बाय सेवेंटी फाइव करेंगे तो वन आएगा, तो आंसर में माइनस वन लिखना होगा, किसी एक तरफ है। यहाँ भी किसी एक तरफ है तो ट्वेंटी फोर को सिक्स से करते तो फोर आता और एक तरफ है, यहाँ भी सेम है तो सिक्सटीन थ्री जा फोर फोर्टी एट आता है, लेकिन एक तरफ माइनस है तो माइनस थ्री आएगा। अब यहाँ पे आ, दिया है दोनों तरफ माइनस है तो आंसर में भी कहता था जो कि दोनों तरफ माइनस हो या नहीं हो तो आंसर में पॉजिटिव ही आएगा। तो ये फोर माइनस माइनस कट जाता है तो नाइन फोर थर्टी सिक्स ये आएगा वन, यहाँ पे दोनों तरफ माइनस है तो ये आएगा एटी सेवन, और इसको करेंगे तो ये आएगा सिक्सटीन, फोर को सिक्सटीन से करेंगे तो ये फोर और इसको करेंगे तो टू। इसी प्रकार यहाँ पे माइनस एटी वन है को वन से करेंगे तो माइनस एटी वन आएगा, यहाँ पे वन से करेंगे तो three nine three six nine आएगा, और यहाँ पे माइनस वन से करना है तो माइनस थर्टीन आएगा। जीरो को करते हैं माइनस ट्वेल्व से तो जीरो आएगा, ये नॉट डिफाइंड आएगा, नॉट डिफाइंड क्योंकि जीरो नीचे हो तो नॉट डिफाइंड. ठीक है, अब हमें कहता है जो कि कुछ पेयर ऐसे बनाइए, write five pairs of integer a by a b such that a divided by b equal to minus three होने चाहिए। ऑन सच पेयर, जैसे सिक्स को टू से किए तो माइनस थ्री, तो इसी तरह अब थ्री का टेबल थ्री आना है तो थ्री का टेबल पढ़िए, जैसे तो थ्री से डिवाइड करने के लिए जैसे फिफ्टीन डिवाइडेड बाय फाइव करते हैं तो क्या आता है, थ्री आएगा। तो किसी एक तरफ माइनस लगा दीजिए तो ये हो गया माइनस थ्री, दूसरा इसी का अपोजिट बन जाएगा minus three, minus fifteen divided by five equal to minus three. तरफ ट्वेल्व करना है तो twelve divided by minus four minus three.
और twelve divided by minus twelve divided by four तो ये आएगा माइनस थ्री। इसी प्रकार eighteen divided by minus six आ जाएगा माइनस थ्री, या minus eighteen divided by six आ जाएगा माइनस थ्री। इस तरह बहुत सारे बन सकते हैं। अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।